मैं दो विषयों पर आपके विचार जानना चाहूँगा। एक है हिंदुओं को अधिक बौद्धिक बनाना और दूसरा है बौद्धिकों को अधिक हिंदू बनाना।
The need intellectualize the
पहली स्थिति के लिए हमें खुला मन रखने वाले बौद्धिकों को ढूंढना होगा।
public intellectuals who
कई हिंदू संघ के बारे में गलत धारणा रखते हैं।
got a
मेरे जैसे लोग भी जो दशकों से हिंदुओं के लिए लड़ते आ रहे हैं, संघ को लेकर गलतफहमी पाले हुए थे। आप कैसे ऐसे लोगों के साथ संलग्न हो सकते हैं और इस तरह से खुला मन रखने वाले बौद्धिकों के साथ ज़्यादा सहयोग कर सकते हैं ताकि वे दृढ़ता के साथ हमारी तरफ़ झुक जाएँ?
are not uh,
ये बौद्धिकों को अधिक हिंदू बनाना है। दूसरा है हिंदुओं को अधिक बौद्धिक बनाना।
saffronization. The second is
जमीनी स्तर पर काम करने वाले लोगों के बौद्धिक स्तर को कैसे उठाएँ ताकि वे विश्व स्तर के बौद्धिक बन सकें? कैसे गली का क्रिकेट खेलने वाली टीम को अंतर्राष्ट्रीय ओडीआई स्तर का बनाएँ? इसके लिए अलग तरीके का प्रशिक्षण आवश्यक है। इन दोनों तरीकों के बारे में आपकी क्या सोच है?
world class.
हाँ, ये दोनों ही आवश्यक हैं। तभी विश्व में चल रहे वैचारिक प्रवाह का रुख बदला जा सकेगा। बौद्धिक लोग हिंदू धर्म को हिकारत की दृष्टि से देखते हैं, इसे बदलना होगा। इसलिए हमें खुला मन रखने वाले और विभिन्न क्षेत्रों में काम कर रहे विशेषज्ञों से संपर्क करना होगा और उन्हें सही जानकारी देनी होगी ताकि वे इस जानकारी के आधार पर स्वयं किसी निर्णय पर पहुँच सकें और इसके साथ साथ हमें भी स्वयं भी बौद्धिक सामग्री पैदा करनी होगी।
हाँ,
जानकार लोगों को जानकारी को सही रीति से पेश करना होगा।
ये इसलिए क्योंकि हर समूह का संलग्न होने, बात करने और वाद विवाद करने का अपना तरीका होता है।
इसलिए हमारे यहाँ प्रज्ञा प्रवाह जैसी गतिविधियाँ चलती हैं। हम अपने बौद्धिकों को प्रशिक्षित कर रहे हैं। हम जनसभाओं में अन्य बौद्धिकों को भी आमंत्रित कर रहे हैं और उनके समक्ष अपने विषयों को रख रहे हैं। हम दोनों इन विषयों पर अपने अपने विचार रखते हैं और फिर एक ऐसा प्रारूप तैयार किया जाता है जो बाहर की दुनिया में टिक सकता है। हम ये पिछले दो साल से करते आ रहे हैं और ये काम बढ़ता जा रहा है।
वेद पाठशालाओं के संबंध में पंडितों के बच्चे और उनके बच्चे इस परंपरागत काम को करने की बजाय गूगल या अमेजन जैसी कंपनियों के लिए काम करने में ज़्यादा रुचि दिखा। अब इसमें गलत कुछ नहीं है और सभी को हमारे बाजार आधारित अर्थव्यवस्था में स्वयं निर्णय करने का अधिकार है, लेकिन इससे बौद्धिक जनों को तैयार करने के लिए बड़ी परंपरागत प्रणालियाँ अब पनपने नहीं पा रही हैं और उनमें कोई पढ़ने को तैयार नहीं हो रहा। कई लोगों ने मुझसे कहा कि वे जो काम पीढ़ियों से करते आ रहे हैं उनसे उस काम से बिल्कुल ही अलग हैं और वो नया और कोई अलग काम करना चाह रहे हैं। समय बदल रहा है और अब हमारे लिए अपनी परंपरागत प्रणालियों से पर्याप्त बुद्धिजीवी तैयार करना मुश्किल हो रहा है और हमें दूसरी जगहों से लोग लाने की आवश्यकता हो रही है।
पिछले एक हज़ार साल से हिंदुओं में बौद्धिक क्रियाकलाप ठहर सा गया है। वो अपना बचाव करने में ही पूरी तरह संलग्न हो गया है। इसलिए वे बाहर की ओर नहीं फैल रहे थे, अपने आप को विश्व के सामने पेश नहीं कर रहे थे और विश्व को सही दिशा में ले जाने में अपना योगदान नहीं कर रहे थे। अचानक हम एक नई दुनिया में आ गए हैं, हम उसके लिए तैयार नहीं हैं।
इतनी जल्दी? ये कुछ ऐसा है कि हम अच्छे समाचार के लिए तैयार नहीं थे, पर वो अचानक ही हम पर आ पड़ा है।
मुस्तैद रहने का प्रशिक्षण गुरुकुलों से ही शुरू हो जाना चाहिए। इसलिए कुछ महीने पहले उज्जैन की एक गुरुकुल परिषद में यह निर्णय लिया गया कि गुरुकुलों में परंपरागत शिक्षण और नए प्रकार का शिक्षण साथ-साथ चलना चाहिए। विज्ञान और आध्यात्मिकता एक दूसरे के विरोध में क्यों खड़े हों? हमने अपने तरीकों से कई वैज्ञानिक बातों को सिद्ध किया है। हमें ये दिखाना होगा कि कैसे वैदिक विवेक और वैज्ञानिक निष्कर्ष एक दूसरे के साथ मेल खाते हैं। हालाँकि उन दिनों वैसी प्रयोगशालाएँ और वैज्ञानिक नहीं थे जिस तरह के आज हैं, पर अध्ययन करने का तरीका दोनों जगह समान था।
हाँ, पश्चिमी आयुर्वेद से कई चीजों की नकल कर रहा है। उसने पिछले कुछ सदियों से हमारे गणित से बहुत कुछ नकल करके सीखा है, खगोल शास्त्र में भी बहुत कुछ सीखा। अब योग विद्या की बारी। भारत ज्ञान का निर्यातक रहा। नालंदा के समय में दुनिया भर में हमें मान्यता मिली हुई और लोग हमारी इज्जत करते थे। अब वे चोरी चकारी पर उतर आए हैं और हमारी बिल्कुल इज्जत नहीं करते हैं। अब वे हमारे ज्ञान को चुराते हैं और हम पर सीना जोरी करते हुए गलत चीज़ों के लिए हमें जलील करते हैं।
एक चीज और है, आज सब चीज पर इजारा कायम किया जा रहा है, ज्ञान पर भी। हम ज्ञान पैदा करने वाले लोग हैं और आपको हमारी बात माननी होगी। इस तरह की उद्दंडता भारत में अनजाना था। हम ज्ञान बांटते थे। तो अब हमारा सामना पहली बार इस तरह की बंद प्रवृत्ति से हो रहा है। हम इस आघात से उभर रहे हैं और अपना बचाव करने के लिए कमर कस रहे हैं।
तो संपर्क करने का संघ का तरीका है घर घर जाना, मोहल्लों के स्तर पर काम करना, सामूहिक भोजन आदि में शामिल होना। ये उस माहौल में मायने रखता था जब लोगों का सामाजिक जीवन स्थानीय स्तर का होता था। पर अब हमारे सामाजिक जीवन में भौतिक दूरी बहुत बढ़ गई है। लोग लंबी दूरियाँ तय करते हैं, वे इंटरनेट पर एक दूसरे से मिलते हैं। इसलिए व्यक्ति के सामाजिक लेन देन का दायरा बहुत बड़ा हो गया है। क्या आपको लगता है कि घर घर जाकर काम करने का तरीका इस नए ज़माने में भी चल सकता है, या हमें लोगों से संपर्क करने के नए तरीकों की आवश्यकता है, जैसे इंटरनेट पर या लंबी दूरी पर संपर्क? यहाँ दो अलग अलग चीज़ें हैं।
लोगों से संपर्क करना एक चीज है, पर उनके रवैये को बदलना दूसरी चीज है। लोक संग्रह और लोक संपर्क एक चीज है, लोक संस्कार इसका अगला चरण है।
जब संस्कारी लोगों को सामाजिक जीवन में लगाया जाता है, तब वो लोक योजन बन जाता है। लोक संपर्क के लिए हमें दुनिया के साथ साथ बदलना होगा। नए तरीके और तकनीकें अपनानी होंगी, जैसे इंटरनेट। अब हम इंटरनेट से भी लोगों को सदस्य बनाते हैं। हमारी वेबसाइट में संघ में शामिल हो बटन है। हम अपनी पहुँच के दायरे को बढ़ाने के लिए इस तरह की तकनीकों का इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी हाल में संघ ने शिक्षक वर्ग के समापन समारोह में फेसबुक से दुनिया भर को प्रसारित किया। हम अपनी पहुँच के दायरे को बढ़ाने के लिए ये सब कर रहे हैं, पर हमारा असली काम मनुष्य को गढ़ना है, जिसके लिए निजी तौर पर आमने सामने का संपर्क आवश्यक है। ये चलता रहेगा, पर इन सब में हमें वृद्धि करने की ज़रूरत है।
आप सही कह रहे हैं। व्यक्तिगत संपर्क में प्राण शक्ति का जो विनिमय होता है वो दूर के संपर्कों में नहीं हो पाता है। दूर से संवाद संभव है, पर प्राण शक्ति का विनिमय नहीं।
मनुष्यों को गढ़ने का तरीका हर जगह समान है, यहाँ तक कि प्रबंधन और नेतृत्व में भी। आप देखेंगे कि इन सब में ये चीज़ें हैं।
समूह में व्यक्तियों के बीच की अंतरक्रियाएँ और एक दूसरे को पसंद या नापसंद आना इत्यादि के लिए निकटता की आवश्यकता होती है।
ये सब चलते रहना चाहिए, पर पहुँच के अपने दायरे को बढ़ाने और काम करने की अपनी रफ्तार बढ़ाने के लिए हमें आधुनिक प्रौद्योगिकी का भरपूर उपयोग करना होगा।
भारत की 100 प्रतिशत आबादी में से कुछ 30 फ़ीसदी दृढ़तापूर्वक हिंदू समर्थक हैं और वो धर्म के लिए सब कुछ दांव पर लगाने के लिए तैयार है। ये तबका अपने आप को हिंदू होने को दिवाली पर कार्ड भेजने जैसे कामों तक सीमित नहीं रखता है, बल्कि वो पूरी तरह से समर्पित और दृढ़ है। एक अन्य 20 फ़ीसदी बिल्कुल दूसरे छोर पर है, पूरी तरह से हिंदू विरोधी है और इनके साथ बात करना बेमतलब है। बचा हुआ 50 फ़ीसदी भ्रमित, भटका हुआ और अवसरवादी है और वो इन दोनों छोरों के बीच झूलता रहता है। ये तबका हमारे लिए सबसे बड़ा अवसर पेश करता है, क्योंकि जो पूरी तरह हिंदू विरोधी हैं वे अपना नजरिया नहीं बदलने वाले हैं। जो पहले ही हमारे साथ हैं उन्हें तो सिर्फ और सशक्त करने की ज़रूरत है। पर जहाँ तक हमारे विचारों को फैलाने का संबंध है, ये 50 फ़ीसदी आबादी सबसे अधिक महत्व की है। इसके लिए ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो उनकी ही शर्तों पर, उनकी ही भाषा में, उनकी ही जीवन शैली अपनाते हुए उनके साथ संलग्न हो सकते हैं। अच्छा संवाद तब शुरू होता है जब हम पहले उस व्यक्ति के परिवेश में अपने को डुबो लेते हैं और फिर धीरे धीरे उसे अपनी ओर ले आते हैं। इसके लिए ऐसे लोग चाहिए जो उनके पास जा सकें। ये एक बहुत बड़ी चुनौती है क्योंकि दुनिया अचानक बदल गई है।
नहीं, ऐसा नहीं है। हम इसके आदी हो चुके हैं। ये शिक्षण के समान है और शिक्षण में शिक्षक को छात्र के स्तर पर उतर आना होता है, तभी वो छात्र को ऊपर उठा सकेगा।
शाखा में भी हम यही करते हैं। हम उनके साथ उनके स्तर पर संलग्न होते हैं।
That is what we do in Shakha.
हम उनके सामने हमारे विषयों को रखते हैं ताकि वे उन्हें अपनी भाषा में समझ सकें और धीरे धीरे उन्हें हमारे विचारों के निकट लाते हैं।
We have contact. Give our topic so that they can understand
चूँकि हम ये हर दिन करते आ रहे हैं, हम नई परिस्थितियों के लिए जल्द ही अनुकूलित हो जाते हैं।
bring them.
तो शाखाओं का पारंपरिक तरीका अपनी जगह है। क्या आपको लगता है कि शाखाओं में बौद्धिक स्तर संतोषजनक है? क्योंकि आजकल के युवाजन बहुत सवाल करते हैं। वे सब चीज़ों के लिए सबूत और प्रमाण चाहते हैं। वे आँख मूंद कर किसी की बात यूँ ही नहीं मान लेते, बल्कि वे सत्ता के लोगों के विचारों को नित्य चुनौती देते हैं। क्या आपको लगता है कि शाखाएँ बौद्धिक रूप से बदल रहे परिवेश में युवाओं के रुझान के साथ साथ चल रही है?
You see the
हमारा तरीका आँख मूंद कर किसी से कुछ भी मनवाने का नहीं है।
because someone says
ऐसा नहीं है कि हम कुछ कहते हैं और सब लोग उसे मान लेते हैं।
our, our
ये मेरा अनुभव है।
I said, I this is my experience.
आप स्वयं भी अनुभव कर लें, फिर अपने निष्कर्ष पर पहुंचें।
You
व्यक्ति इस बौद्धिक प्रक्रिया से गुजरता है।
he goes through this
जब वो सवाल करता है तो उन्हें तो हमें उनके सवालों का जवाब देना होता है।
to answer in practical
वो इस अनुभव को दैनिक जीवन में परखता है, इसके बाद ही वो हम पर यकीन करता है।
he is saying the right thing
इसके बाद ही वो कहता है कि मैं आपके कहे अनुसार करूँगा। अनुसरण पहले नहीं आता है, वो स्वयं किसी निष्कर्ष पर पहुँचने का नतीजा होता है।
is not own conscious conclusion.
व्यक्ति स्वयं कहता है कि मैं वैसा करूँगा, वो वैसा करने का निर्णय लेता है।
Then he decides. It is not that
ऐसा नहीं है कि हम उससे वैसा करने को कहते हैं।
you come to Shakha, we say.
हम सिर्फ़ ये कहते हैं, आप शाखा में आएँ, पर कोई भी हमारे कहने भर से शाखा में नहीं आ जाता।
But nobody by mere he comes, he comes
हर बार जब वो आता है, उसे कुछ ऐसे तजुर्बे होते हैं जो उसे हर दिन शाखा में आने के लिए प्रेरित करते हैं।
urges him
इसके बाद वो नियमित स्वयंसेवक बनता है।
process.
इस तरह तरीका वही है।
We don't have any problem.
हमें सवाल पूछे जाने या तर्क किए जाने को लेकर कोई दिक्कत नहीं है।
We are very happy.
हम तो इसे प्रोत्साहित करते हैं, हमें खुशी होती है जब कोई स्वयंसेवक हमसे सवाल करता है, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों नहीं।
We are very, why not this?
हम बड़े प्रसन्न माहौल में समय गुजारते हैं जिसमें कोई भी किसी से भी सवाल कर सकता है।
Very in, in, in prasanna, where every
नवीं कक्षा का एक छात्र हमारे वर्ग का प्रबंधक था। मैं सर्व कार्यवादी था।
simple things, a nine class student,
किसी ने उसे बहकाया कि मेरी मूछें नकली हैं,
I was Sarakaryavadi. I have these somebody told
बाज़ार से खरीदी हुई। वो तीन चार दिन तक मुझे गौर से देखता रहा। जब वो इसकी पुष्टि नहीं कर सका, तब उसने खुद ही मेरे पास आकर पूछा, क्या आपकी मूछें असली हैं या बाजार से खरीदी हुई?
for three and four. Not, uh, so he came he asked me.
इस तरह हमारे यहाँ खुला माहौल रहता है। <laughs>
Like that,
ये बड़ा अच्छा संकेत है। एक बच्चा भी सहज महसूस करता है।
वो सीधे मेरे पास आकर सवाल कर सकता है और मैं उसके सवाल का जवाब देने के लिए बाध्य हूँ। मैं उसे डांट कर भगा नहीं सकता कि तुम तो नवीं कक्षा के छात्र मात्र हो, ऐसे सवाल मत करो, भाग जाओ यहाँ से। उसके सवाल का जवाब देना मेरे लिए आवश्यक है। जिज्ञासा समाधान हमारे हर स्तर के कार्यक्रम का अहम हिस्सा है। हमारे प्रांत प्रचारक बैठक में भी जिज्ञासा समाधान होता है। कोई भी सवाल कर सकता है और आपको उत्तर देना होगा।